नमस्कार, CNEWS Bharat में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रचा सिंह। इन दिनों महंत यति नरसिंहानंद गिरी का नाम बेहद सुर्खियों में है। सुर्खियों में भी इसलिए क्योंकि उन्होंने एक ऐसी टिप्पणी की जिसने तहलका मचा कर रख दिया है। इतना ही नहीं, गाजियाबाद में डासना देवी मंदिर के महंत यति नरसिंहानंद गिरी के विवादित बयान के बाद मंदिर के बाहर भीड़ ने जमकर हंगामा किया था। इस मामले में पुलिस ने कई आरोपियों को अरेस्ट कर लिया है। इस बीच मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि किसी भी जाति, मत, मजहब अथवा संप्रदाय से जुड़े हुए इष्ट देवी देवता, महापुरुषों अथवा साधु संतों के विरुद्ध अपमानजनक टिप्पणी अस्वीकार्य है, लेकिन विरोध के नाम पर अराजकता भी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सीएम योगी आदित्यनाथ ने सोमवार को त्योहारों को देखते हुए मुख्य सचिव, डीजीपी, अपर मुख्य सचिव गृह एवं अन्य विभागों के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ कानून व्यवस्था की समीक्षा बैठक की। बैठक के दौरान मुख्यमंत्री ने कहा, हर मत संप्रदाय की आस्था का सम्मान होना चाहिए। महापुरुषों के प्रति प्रत्येक नागरिक के मन में कृतज्ञता का भाव होना चाहिए, लेकिन इसके लिए बाध्य नहीं किया जा सकता और जबरन किसी पर थोपा नहीं जा सकता। कोई भी व्यक्ति अगर आस्था के साथ खिलवाड़ करेगा, महापुरुषों, देवी देवता, संप्रदाय आदि के आस्था के खिलाफ अभद्र टिप्पणी करेगा तो उसे कानून के दायरे में लाकर कठोरतापूर्वक सजा दिलवाई जाएगी। लेकिन सभी मत, मजहब, संप्रदाय के लोगों को एक दूसरे का सम्मान करना होगा। विरोध के नाम पर अराजकता, तोड़फोड़ अथवा आगजनी स्वीकार नहीं है। जो कोई ऐसा दुस्साहस करेगा उसे उसकी कीमत चुकानी होगी। इतना ही नहीं, मुख्यमंत्री ने पुलिस प्रशासन को निर्देश दिया कि विजयदशमी का पर्व हर्षोल्लास, शांति और सौहार्दपूर्ण माहौल के बीच संपन्न हो। ये प्रत्येक जनपद, प्रत्येक थाने को सुनिश्चित करना होगा। माहौल खराब करने वालों को चिन्हित कर कठोर कार्रवाई करें। कानून के विरुद्ध कार्य करने वालों के साथ सख्ती से निपटें। महिला सुरक्षा सुनिश्चित करने के निर्देश देते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि भीड़ भाड़ वाले इलाकों में फुट पेट्रोलिंग और पीआरवी 112 की पेट्रोलिंग तेज की जाए। उन्होंने कहा कि महिलाओं, बेटियों की सुरक्षा व सुविधा सुनिश्चित होनी चाहिए। इसके लिए सभी विभाग मिलकर कार्य करें। दरअसल आपको बता दें कि 29 सितंबर को अमर बलिदानी मेजर आसाराम व्याघ सेवा संस्थान के नाम से हिंदी भवन में एक कार्यक्रम आयोजित किया गया था। इस कार्यक्रम में यति नरसिंहानंद ने अपने भाषण में दूसरे समुदाय को लेकर अपमानजनक बातें कही थी। देखा जाए तो जब से चुनाव में सीएम योगी को एक धर्म पर ज्यादा झुके होने की कीमत चुकानी पड़ी है, ऐसे में अगर वो अब इस मुद्दे पर नहीं बोलते तो शायद और भी ज्यादा नुकसान उठाना पड़ सकता था। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat. हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।